तो जी हाँ छात्रों, आपका हिंदी के पेपर में आपका गर्दा उड़ाने के बाद क्लास आपका 9th का देखिए यहाँ पे विषय विज्ञान का आपका यहाँ पे असली क्वेश्चन पेपर आपका आ चुका है। देखिए
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
हिंदी का पेपर हमने आपका जो बताया था यहाँ पे सारे आपके 80% क्वेश्चन आपके सेम टू सेम आपके फंसे हैं। यदि आपको भरोसा नहीं है तो एक बार आप जाकर चेक कर लीजिए, लगभग आपके हर जिले के पेपर उसी से आ रहे हैं। तो यहाँ पे अब आपका प्रेजेंट है, यहाँ पे देखिए ardhvaarshik परीक्षा 2022-23 का यहाँ पे विज्ञान का आपका रियल क्वेश्चन पेपर।
क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है। अरे सर क्या बात।
और यदि आप ये पूरा पेपर आप देख लेते हैं तो पूरे आप 75 में से 75 नंबर लेके आओगे। इसके साथ देखिए मेरे पास यहाँ पे आपका दूसरा सेट है, ठीक है, तो दूसरा सेट का भी आपको आंसर यहाँ पे आपको प्रोवाइड किया जाएगा। दोनों सेट के आपको आंसर दे देंगे। तो देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पे ये वाला सेट करना है, इसके बाद आपको यहाँ पे इसका भी आपको आंसर बताया जाएगा। तो इसके लिए पहले आप एक सेट कंप्लीट करिए ना, दो सेट करिए और पूरे क्वेश्चन कोई भी आपका यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट हो आपको टेंशन नहीं लेना है, जब तक हम हैं आप यहाँ पे पूरे 75 में से 75 नंबर लेकर आओगे। देखिए पहला क्वेश्चन आपको इसमें दिया गया है, पदार्थ की किस अवस्था में किसी वस्तु का एक निश्चित आकार, स्पर्श सीमाएं और आपका नगण्य संपीड़ता होती है। तो 8 नंबर क्वेश्चन आपका यहाँ पे दिया गया है। तो देखिए ठोस, द्रव में या फिर गैस में या फिर आपका जल में। अगर मैं इसके आंसर की बात करूं, यहाँ पे आपको आंसर सिंपल तरीके से देखिए आपको लगा देना है। तो यहाँ पे आपका पहला आंसर देखिए आपको यहाँ पे ठोस, आपको यहाँ पे राइट आंसर आपको यहाँ पे लगा देना है। तो आप यहाँ पे ठोस में आप आंसर कर दीजिए। इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका नेक्स्ट दिया है, दो या दो से अधिक पदार्थों का समांगी आपका मिश्रण कहलाता है। विलयन होगा, यौगिक होगा या फिर आपका विलायक होगा या फिर आपका उपयुक्त में से आपका कोई नहीं। तो आपको हर एक क्वेश्चन के यहाँ पे आपको आंसर दिखाएंगे। और यदि देखिए यहाँ पे आपका पूरा का पूरा आपका ये पेपर अगर नहीं आया तो मैं यहाँ पे चैनल आपका डिलीट कर दूंगा, टेंशन मत लीजिए, पूरे क्वेश्चन पेपर आपके पेपर में आएंगे, इसकी हम गारंटी लेते हैं। और यहाँ पे देखिए क्वेश्चन आपका दिया गया है, यहाँ पे अगर इसके आंसर की बात की जाए तो आपको सिंपल तरीके से आपको आंसर यहाँ पे आपको पहले का आंसर देखिए आपको यहाँ पे पहले ही आपको लगा देना है, क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे विलयन, ठीक है। तो आपका दो या दो से अधिक पदार्थों के समांगी मिश्रण को आपका विलयन कहते हैं। और इसके बाद क्वेश्चन देखिए तीसरा, निम्नलिखित में से किन तत्वों की परमाणुकता आपका दो होती है? आर्गन और हीलियम, ऑक्सीजन एवं हाइड्रोजन, फास्फोरस और सल्फर और उपयुक्त सभी, ठीक है। अगर मैं इसके आंसर की बात करूं तो आपको यहाँ पे तीसरे का आपका जो आंसर आपको लगाना है इसमें देखिए आपको मैं समझा दे रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे आपका लिखा है आर्गन और हीलियम। अगर मैं ऑक्सीजन और हाइड्रोजन ले लूं तो आप जानते हैं यहाँ पे आपका, यहाँ पे आपका क्या लिखा है हाइड्रोजन। हाइड्रोजन का आपका यहाँ पे क्या होता है, आपका यहाँ पे एच टू होता है सिंपल तरीके से, यानी आपका इसमें प्लस टू है। और इसमें देखिए ऑक्सीजन में क्या होता है आपका आठ होता है परमाणु क्रमांक। तो ऑक्सीजन का जब आपका यहाँ पे आठ होगा तो आपका इसका विन्यास होगा पहले में दो और दूसरे में आपका छह, ठीक है। अब यहाँ पे पूछ रहा है कि इसका देखिए यहाँ पे परमाणुता आपका दो किसमें होगा, तो आपको सिंपल देखिए छह आपका दो यानी आपका आठ, तो आपको सिंपल तरीके से आंसर आपको यहाँ पे इसमें आपको बी नंबर लगा देना है, आपका यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखिए क्वेश्चन चौथा, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? जे जे थॉम्सन ने, गोल्डस्टीन ने, डाल्टन ने या फिर आपका रदरफोर्ड। तो अगर इसके आंसर की बात की जाए तो इलेक्ट्रॉन की खोज आपका यहाँ पे सर जे जे थॉम्सन ने किया था। और अगर आपसे कोई पूछे कि यहाँ पे देखिए गोल्डस्टीन आपका क्या खोज किया था, प्रोटॉन की खोज गोल्डस्टीन ने किया था। और इसके बाद देखिए डाल्टन आपका यहाँ पे कण का आपका खोज किए थे। इसके बाद देखिए कोशिका के खोजकर्ता कौन है, रॉबर्ट हुक है, रॉबर्ट ब्राउन है, लीनियस है या फिर आपका सोन है। तो देखिए आपका पे जो आपका लीनियस लिखा हुआ है, तो लीनियस ने दिया था आपका पांच जगत आपका वर्गीकरण दिया था। व्हिटकर ने आपका देखिए व्हिटकर और लीनियस आपका वर्गीकरण आपके जगत के वर्गीकरण से रिलेटेड हैं। और अगर बात करें रॉबर्ट ब्राउन, तो इन्होंने देखिए कोशिका के आपके केंद्र की खोज रॉबर्ट ब्राउन ने किया था, लेकिन बात कर रहा है कोशिका की बात कर रहा है तो कोशिका के अंदर का खोज आपका। और अगर आपसे कोई पूछे कि आपका यहाँ पे सोन क्या होगा, तो स्लीडन और सोन जो है कोशिका का सिद्धांत दिया था, ठीक है, आपका कोशिका सिद्धांत और आपका कोशिका का खोज रॉबर्ट हुक ने किया था। कब? आपका 1616 ईस्वी में किया था। तो आप अच्छे से यहाँ पे आंसर कर लीजिए। इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका यहाँ पे आता है, क्वेश्चन नंबर आपका पांचवा हो गया, छठा नंबर आपका यहाँ पे ये आएगा। तो छठा क्वेश्चन, तंत्रिका ऊतक की कार्यात्मक इकाई क्या होती है? न्यूरॉन्स, न्यूट्रॉन, वक्र और एक्सॉन। तो देखिए तंत्रिका तंत्र की आपका कार्यात्मक इकाई आपका जो होता है यहाँ पे आपका होता है, देखिए क्या होगा आपका न्यूरॉन्स होगा। वक्र का आपका इसी का देखिए इसके अंदर का भाग, वक्र के अंदर आपका पे सबसे छोटी इकाई देखिए यहाँ पे आपका इसका नेफ्रॉन होता है। वक्र का सबसे छोटी इकाई संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई होता है आपका नेफ्रॉन। और देखिए तंत्रिका तंत्र आपका यहाँ पे न्यूरॉन्स होता है। न्यूट्रॉन तो आपका कण का होता है, है ना। और देखिए एक्सान आपका यहाँ पे इसी में होता है। तंत्रिका तंत्र में पांच जगत वर्गीकरण प्रस्तुत किसने किया था? व्हिटकर ने, लीनियस ने और चार्ल्स डार्विन ने। देखिए अभी मैंने आपको बताया था ना कि यहाँ पे आपका क्वेश्चन अगर आए यहाँ पे व्हिटकर और लीनियस, तो यहाँ पे आपका पांच जगत देखिए दो जगत आपका यहाँ पे कौन ने किया था? तो कैरोलस आपका लीनियस, देखिए इनका पूरा नाम था कैरोलस आपका लीनियस, इन्होंने दो जगह दिया था। और पांच जगत की बात करें तो आपका यहाँ पे देखिए कवक, शैवाल, आपका प्रोटोजोआ आपका जो बटा हुआ है, है ना, तो आपका यहाँ पे विषाणु और आपका जीवाणु यहाँ पे आपका पांच जगत कहलाते हैं। तो आप इनका आपका वर्गीकरण यहाँ पे व्हिटकर ने दिया था। देखिए पांच कौन कौन से हैं, सबसे पहला तो आपका यहाँ पे आएगा प्रोटोजोआ, है ना, आप यहाँ पे प्रोटोजोआ याद कर लीजिएगा। इसके अलावा आपका दूसरा पूछे तो दूसरा आपका यहाँ पे कवक होगा, और तीसरा क्या होगा, तीसरा आपका यहाँ पे होगा देखिए यहाँ पे आपका जीवाणु, और जीवाणु के अलावा आपका यहाँ पे होगा चौथा विषाणु, और विषाणु के अलावा आपका एक बचेगा शैवाल, है ना। तो आप यहाँ पे शैवाल कर दीजिए। देखिए आपके पूरे आपके पांच जगत आपको इस आधार पर आपको यहाँ पे बांटे गए हैं। और अगर बात करें कैरोलस आपका लीनियस का, तो उन्होंने आपका दो जगह दिया था। और इसके बाद देखिए वेग का आपका पे एसआई मात्रक पूछा है, तो वेग का आपका एसआई मात्रक आपका जो होता है आपका होता है देखिए मीटर प्रति सेकंड लिखा है, बटे आपका यानी मीटर प्रति आपका सेकंड होगा। ये मीटर सेकंड की बात कर रहा है, मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर लिखा है, मीटर स्क्वायर सेकंड, तो इसका आपका राइट आंसर देखिए आ नंबर होगा। और इसके बाद देखिए रिक्त स्थानों की आपका पूर्ति की बात की जाए तो संवेग परिवर्तन के आपका दर किसके आपका अनुक्रमानुपाती होता है, तो इसका आंसर अगर कोई आपसे पूछे आपका हो जाएगा आपका बल के आपका अनुक्रमानुपाती, ठीक है। तो आप इसे याद करिए, किसी वस्तु का डैश डैश द्रव्यमान गुरुत्वीय त्वरण के गुणनफल के आपका बराबर होता है। तो अगर ये क्वेश्चन आपसे कोई पूछे तो आप यहाँ पे सिंपल तरीके से आप यहाँ पे आंसर कर सकते हैं।
यहाँ पे आप भार कर दीजिए, ठीक है। तो आप यहाँ पे वस्तु का भार आपका जो होता है द्रव्यमान और गुरुत्वीय त्वरण के गुणनफल के आपका बराबर होता है। इसके बाद देखिए कार बराबर आपका बल गुणे क्या होता है, कार आपका जो वर्क होता है बल गुणे आपका विस्थापन होता है। तो आप यहाँ पे आंसर विस्थापन कर लीजिए। इसके बाद देखिए क्वेश्चन यहाँ पे आपका दिया गया है टिंडल प्रभाव डैश डैश विलयन द्वारा प्रदर्शित करते हैं। तो आपको जो टिंडल प्रभाव है, अगर मैं इसकी आंसर की बात करूं तो आपको यहाँ पे आंसर देखिए कोलाइडी, ठीक है, आपको यहाँ पे लिख दीजिए कोलाइड, कोलाइड या कोलाइडी आप कुछ भी कर दीजिए, कोलाइड विलयन द्वारा आपका प्रदर्शित आपका गुण है। क्लोरीन का परमाणु द्रव्यमान की बात कर रहा है तो क्लोरीन का आपका यहाँ पे जो आपका परमाणु द्रव्यमान होगा आप जानते हैं, देखिए परमाणु क्रमांक आपका सत्रह होता है, ठीक है। अगर आपसे कोई पूछे द्रव्यमान तो आप उसका डबल करिएगा, सत्रह दूनी आपका चौंतीस होता है और इसके पास आपको यहाँ पे याद करना पड़ेगा पैंतीस पॉइंट आपका पांच है ना, तो आपका पैंतीस दशमलव पांच आपका यहाँ पे होगा इसका आपका भार। और इसके बाद प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की कुल संख्या के योग को तत्व का क्या कहते हैं? देखिए आपका यदि आपका कोई आपका अणु है तो अणु आपका यहाँ पे होगा, इसे आपके तीन होते हैं, प्रोटॉन आपका यहाँ पे मध्य में प्रोटॉन और इसके केंद्रक पर प्रोटॉन होगा और साथ में आपका यहाँ पे प्लस आपका यहाँ पे न्यूट्रॉन होगा। तो आप यहाँ पे दो तरीके से आपको इसको आंसर याद करना है। और इसके बाहर आपका यहाँ पे इलेक्ट्रॉन, देखिए इसके चारों ओर कक्षा में यहाँ पे इलेक्ट्रॉन आपका यहाँ पे चक्कर लगाते हैं, तो आपको यहाँ पे आंसर यहाँ पे बाहर आपका इलेक्ट्रॉन, बीच में आपका प्रोटॉन और न्यूट्रॉन कहते हैं। इससे कहते हैं आपका देखिए क्या कहलाएगा जानते हैं आप, वो कहलाएगा आपका देखिए यहाँ पे आपका सिंपल तरीके से आपका कौन सा परमाणु आपका यहाँ पे कहलाएगा द्रव्यमान। तो आप लिख दीजिए परमाणु और इसके बाद आप लिख दीजिए द्रव्यमान। चलिए यहाँ पे आंसर आपका हो गया। वीडियो अच्छे लगे दिल से वीडियो आपको लाइक करना है यार, क्योंकि देखिए पेपर आपका पे हंड्रेड एंड वन परसेंट आपका असली दिया जा रहा है, आपके इससे बाहर क्वेश्चन नहीं जाएंगे। आहार नली में डैश डैश पेशियां पाई जाती है, ये पूछा गया क्वेश्चन आपसे। तो अगर कोई भी आपका ऐसे क्वेश्चन पूछे तो आप यहाँ पे सिंपल तरीके से आप आंसर यहाँ पे देखिए आपको अनैच्छिक पेशी, देखिए आहार नाल आपका खाने वाली कर रहे हैं तो आप उस पर नियंत्रण नहीं रख सकते हैं, जहां आप नियंत्रण नहीं रख पाएंगे उसे आपका अनैच्छिक पेशियां कहेंगे। इसके बाद देखिए सही जोड़ी लाइसोसोम क्या है, देखिए तो लाइसोसोम को आपको यहाँ पे मिलाना पड़ेगा आत्महत्या की थैली पर। तो आप सिंपल तरीके से देखिए आपको यहाँ पे आंसर सी नंबर पर मिला दीजिए आत्महत्या की थैली। और इसके बाद देखिए गोल्गी काय क्या है, तो गोल्गी काय आपको सिंपल तरीके से देखिए क्या करता है, सॉरी आपका पे आपका गलत हो गया है ना, आपका ये मिलेगा आपको इसमें, तो आप इसको मिलाइए ये वाले में, चलिए इसमें मिला दीजिए। और गाल्गी का आपका होगा क्या, यहाँ पे आपका लाइसोसोम का निर्माण करेगा। तो आप देखिए यहाँ पे आपका यहाँ पे कुछ आपका लिखा है एंटीबायोटिक, तो एंटीबायोटिक आपका यहाँ पे देखिए कौन कौन से आपका दिए गए हैं, तो आप सिंपल तरीके से आंसर यहाँ पे देख सकते हैं। देखिए बर्मी कंपोस्ट तो आप जानते ही होंगे, तो बर्मी कंपोस्ट कौन बनाता है, केचुआ। केचुआ यदि आपका होगा तो बर्मी कंपोस्ट आपका बन जाएगा, तो इसका आंसर आपका ये मिल गया। नीला आपका हरित आपका जो शैवाल है, तो आप जानते हैं यहाँ पे क्या होता है, ये आपका जीवाणु है कि आपका विषाणु है, बताना पड़ेगा।
और आपका यहाँ पे जो दिया गया है गोल्गी का, तो आप इसमें यहाँ पे ये वाला आपका हो जाएगा। देखिए आपको इसको सिंपल तरीके से आपको यहाँ पे इसमें सी नंबर में मिला देना है, तो सी नंबर में मिलाएंगे आप, यहाँ पे हो जाएगा लाइसोसोम का निर्माण होगा। काला ज्वर क्या होगा आप इसका भी जानते हैं। अब देखिए इसके अलावा आपका यहाँ पे ऑप्शन आपका इधर भी दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो आपका यहाँ पे जो काला जर लिखा है चौथा का, तो चौथा का आंसर आपको मिलाना है इसमें। देखिए आपका यहाँ पे लिस्मानिया में, तो चौथा आपको इस वाले पर मिलाना पड़ेगा। और इसके बाद देखिए यहाँ पे आपका लिखा है, ये आपका हो गया ना, एंटीबायोटिक क्या है, तो एंटीबायोटिक आपका यहाँ पे आपका जीवाणु है, तो आप यहाँ पे जीवाणु पर करेंगे। और इसके बाद देखिए घेंघा रोग क्या है, तो घेंघा रोग भाई साहब आपका यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपका आयोडीन की कमी से होता है, तो आप यहाँ पे सातवां नंबर को आपका यहाँ पे इसमें मिलाना है, आयोडीन में मिलाना पड़ेगा, आप देख लीजिए अच्छे से। और इसके अलावा देखिए यहाँ पे आपका जो बचा हुआ है एक, तो देखिए यहाँ पे लिखा है नील हरित आपका शैवाल आपका लिखा गया है, और इसके साथ आपका यहाँ पे लैंगिक रोग, तो लैंगिक रोग आपका यहाँ पे मिल जाएगा। देखिए आपका आठवां नंबर एड से मिलेगा, तो आप आठवां वाले आपको इसको मिलाना है। और इसके अलावा जो आपका बचा हुआ क्या बचा हुआ है यहाँ पे सभी हो गए, आपका बचा है ये वाला, देखिए आपका एंटीबायोटिक हो गया, एंटीबायोटिक आपका यहाँ पे ये वाला हो गया, काला जहर आपका हो गया उधर वाला, और आपका नील हरित शैवाल आपका हो जाएगा फास्फोरस। तो आपको इसमें छह नंबर आपको यहाँ पे आपको इसमें मिलाना पड़ेगा, आप आंसर कर दीजिए। इसके बाद देखिए निम्नलिखित शब्दों के आपको एक वाक्य में आपको उत्तर देना है। पहला लिखा है स्थिर अनुपात का नियम किसने प्रस्तुत किया है, सात नंबर क्वेश्चन देखिए। तो यहाँ पर देखिए आपका इसका आंसर जो है दूसरे का आंसर स्थिर अनुपात का नियम किसने प्रस्तुत किया। अगर मैं इसके आंसर की बात करूं तो आपको यहाँ पे देखिए आपका यहाँ पे लेबोजियर आपका लिखा गया है, तो आपको राइट आंसर आपको यहाँ पे लेबोजियर कर देना है। क्या कर देंगे, ले वी जी यर, ठीक है, ये कर दीजिए। इसके बाद देखिए परमाणु के समूह जिन पर नेट आवेश विद्यमान हो उससे क्या कहते हैं। बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, बस आपको इसी प्रकार से आपको आंसर यहाँ पे करना पड़ेगा। बात कर रहा है परमाणु की बात ही कर रहा है, ज्यादा आपको कुछ यहाँ पे तामझाम आपको करना है नहीं, ध्यान से आपको क्वेश्चन करना है, यहाँ पे हैंडल करना है और उनका आपको आंसर यहाँ पे लिख देना है। देखिए इससे क्या कहते हैं, तो आपका यहाँ पे हो जाएगा आपका आयन, ठीक है, जो आपका ने, नेट आवेश आपका होता है उसे आयन कहते हैं। और त्वरण का आपका एसआई मात्रक क्या होता है, तो आप जानते हैं त्वरण यानी आपका होता है एक्सीलेटर। तो देखिए आपको त्वरण क्या होता है, यहाँ पे देखिए आपको सिंपल तरीके से आपको इसमें लिख देना है मीटर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है, आपको प्रति नहीं लगाना है, आपको मीटर सेकेंड स्क्वायर करना है। एक गाड़ी मीटर का ओडोमीटर पर क्या मापता है, तो आप जानते हैं गाड़ी का आपको जो ओडोमीटर होता है वो मापता है क्या, आपका यहाँ पे उसका चाल मापता है, ठीक है। तो तात आपका उसकी स्पीड या फिर आपका चाल, तो तात्क्षणिक चाल बोलते हैं उसके, तात्क्षणिक, और आपको यहाँ पे चाल लिख देना है, बस आपको आंसर करना है। इसके बाद देखिए मिश्र धातु पीतल के घटकों का आपको नाम बताना है। तो मिश्र में आपका देखिए एक तो आपका पीतल यानी आपका इसमें मिला ही रहेगा, है ना, पीतल की बात कर रहा है तो तांबा, तो आपका पे आपका यानी की बात कर रहा है देखिए जिंक की, तो आपका देखिए आपका जिंक यानी आपका होता है, देखिए हिंदी में चाहो तो आप यहाँ पे जस्ता लिख दीजिए, जस्ता हो जाएगा, और इसके साथ और क्या हो सकता है, इसके अलावा आपका यहाँ पे कॉपर यानी आपका तांबा होगा, ठीक है। देखिए आपको हिंदी में, अगर इंग्लिश में बोले तो जिंक, एंड आपका पे सी यानी आपका कॉपर। तो आप यहाँ पे दोनों पढ़ लीजिए। सामान्य मनुष्य के कार्यों के लिए श्रव्यता का आपका परास क्या होता है? तो अगर देखिए मनुष्य के आपका श्रव्यता की परास कोई पूछे तो आपको यहाँ पे लिख देना है देखिए बीस हर्ट्ज, ठीक है। तो आपका बीस हर्ट्ज से कहाँ से, बीस हर्ट्ज से आपका यहाँ पे सिंपल तरीके से देखिए बीस किलो आपका हर्ट्ज तक, ठीक है, बीस किलो हर्ट्ज तक आपका होता है। आपको आंसर करना है। पराश्रव्य ध्वनि किसे कहते हैं? तो आपको यहाँ पे सिंपल तरीके से आपको लिख देना है। यहाँ पे देखिए चौथा का, चौथे का आंसर देखिए पराश्रव्य होता है जब आपका यहाँ पे ध्वनि बीस हर्ट्ज से क्या हो, हर्ट्ज से आपका अधिक हो, तो आपका यहाँ पे कहला जाएगा पराश्रव्य ध्वनि। अगर देखिए यहाँ पे अगर बात करें बीस हर्ट्ज से आपका कम हो तो आपको उसे अपश्रव्य ध्वनि कहते हैं। इसके बाद देखिए क्वेश्चन दिया गया है शुष्क बर्फ किसे कहते हैं और क्यों, और साथ में अदो क्वेश्चन गुप्त ऊष्मा आपका क्या है। तो अगर मैं इसके आंसर की बात करूं तो शुष्क बर्फ आप क्या है, चलिए आपको यहाँ पे आंसर हम आपको देते हैं। तो हर एक क्वेश्चन का आपको बेहतरीन तरीके से आपको आंसर देंगे, बस आप यहाँ पे ध्यान से देखते जाइए। देखिए शुष्क बर्फ आपका आंसर आपको ये मिल जाएगा। कार्बन डाइऑक्साइड पर दाब बढ़ाया जाता है तो उच्च दाब पर संपीड़ित होकर ठोस में बदल जाती है, इसे ठोस कार्बन डाइऑक्साइड कहते हैं। जब ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को समान वायुमंडलीय दाब पर रखा जाता है तो यह बिना किसी द्रव में बदले सीधे गैस में बदल जाता है, इसलिए इसे शुष्क बर्फ यानी ड्राई आइस कहते हैं। प्रशीलन के लिए शुष्क बर्फ की तरह आपका यहाँ पे उपयोग किया जाता है। तो आप आंसर यहाँ पे अच्छे से कर लीजिए, कोई आपका दिक्कत है नहीं, इसे पढ़िए। और साथ में दिया है गुप्त ऊष्मा किसे कहते हैं, तो अगर कोई आपसे पूछे गुप्त ऊष्मा क्या है तो आप बता दीजिए वायुमंडल का दाब पर एक किलोग्राम पर शुद्ध ठोस का उसके गलनांक पर द्रव में बदलने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा उस ठोस की गलन गलन की प्रसुप्त गुप्त आपका ऊष्मा कहलाती है। तो आपको सिंपल सा आंसर यहाँ पे कर लेना है। और इसके बाद देखिए आपको यहाँ पे ये क्वेश्चन करने के बाद आपको सिंपल तरीके से देखिए आपको यहाँ पे ये क्वेश्चन भी आप कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा है आपका उधर पातन क्या है, तो आपका देखिए क्वेश्चन आपका जो आपका दूसरा सेट में आपका देखिए पहला सेट का ये हो गया, तो दूसरे सेट में आपका यहाँ पे क्वेश्चन आपका निक्षेपण वाला आपका ये आया हुआ है, है ना। तो दूसरे सेट में आपको निक्षेपण किसे कहते हैं, तो निक्षेपण एक ऊष्मा यानी प्रक्रिया है जिसमें कोई गैस ठोस बन जाता है और इसकी उल्टी प्रक्रिया को उधर पातन कहते हैं। और आपके दूसरे आपका जो सेट आया हो उसमें आपका अथवा क्वेश्चन पांच का आपका ये वाला है, उधर पतन किसे कहते हैं। तो आप देखिए उधर पातन एक भौतिक रासायनिक प्रक्रिया है जिसमें कोई पदार्थ अपनी ठोस अवस्था सीधे गैस में परिवर्तित हो जाता है। इस पूरी प्रक्रिया के दौरान पदार्थ की अवस्था किसी मध्यवर्ती द्रव अवस्था में परिवर्तित नहीं होती है। कपूर का ठोस अवस्था में सीधे बाष्प के रूप में उड़ जाना आपका यहाँ पे उधर पातन कहलाता है। तो आप अच्छे से क्वेश्चन याद कर लीजिए। क्वेश्चन छह से लेकर देखिए आपका यहाँ पे उन्नीस तक का आंसर आपका यहाँ पे लास्ट देखिए आपका बाईस है, तो बाईस का आंसर आपको यहाँ पे नेक्स्ट पार्ट में मिलेगा। तो इसका भी आंसर जल्दी आपको देंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। जय हिंद, जय भारत।
अब तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर अपने जीजा जी फेंक के मारो या फूफा जी, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे मुठिया पेलने जाना है। बाय।